लास्ट विक हमने एक बैंकिंग क्राइसिस देखा यूएस में स्टार्ट होते हुए जिसमें सिल्वर के सिंग्नेशर बैंक पहले बस्ट हुए उसके बाद सिलिकॉन वैली बैंक बस्ट हुआ जो एक मेजर न्यूस बनके सामने है हाला कि वो एक सिस्टेमाटिक बैंक रही है जो जीसे बैंक से दुनिया के अंदर उसमें वो शामल नहीं होता लेकिन इसल्व इस बिकम ए बिग न्यूस उसके बाद फेटरल इजोफ और यूस ट्रेजरी इस ने एक बेल और प्लान पेश किया जिसमें उन्होंने यह एलान किया कि जो भी ट्रॉबल बैंक्स है जिनके ट्रॉमेंडस वोलाइटली देखिया हमने जो हमने 2008 इवन गोस बेक टु नैंटीन एटी स्क्राइस हमने इतनी वोलाइटली बांड की यूल के अंदर फ्लेट्च यूट होते वह कभी नहीं देखी पर हमने देखा के स्विस बैंक यानिक वन दा मेजर बैंक इन दी यूरो जोन दाट वोस ओर्मोस एज दी एड दी एज अफ कोलाप्स यानिके उन साओदी इस ने पैसा पुल कर लिया पर स्विस नेशनल बैंक यूके सेंटल बैंक इस देखिया की वो नाकाम होई और अभी यूपी एस उसको बाय कर रहा है कहने का मक्सर ये कि सारी जो साइन्स हम इस इन ग्लोबल मौनरी सिस्टम ये कुछ नूजी मैं आप से शेयर कर रहा हूं जो के इंडिगेर करती है कि सम्थिंग इस गूइन तो है ये फैट की बैलंस शीट है जिसमें में देखा कि मार्च 20 22 में इन्हों ने अपनी बैलंस शीट को जो है वो रिदूस करना शूर कि क्या है कि मार्च 20 मार्च 20 के शूर्ट फान ऑद देखा कि इस अब्र आगे ये चाट है फैट की डिस्काउंट विंडू का जिसमें हमें नगराता है कि एम री तोर पे चैट आप जूहें अज़र जो है ओस एजड पर टोर गुल्ट अट की चलता है रहा अन्कि एकर यह ब टेंपरी बोरेंग अप्टू 152 बिलियन डॉलर्स लास्टाम यह स्पाइक कब हुई थी मार्च 2020 में और उससे पहले 2008-2009 के क्या आपको ही नहीं लगता कि एकदम सदन स्पाइक जो टेंपरी बोरेंग की आई है वो एक अनॉमली है और इस नियूज में फेरल इजर्व ने डोलर स्वाप लाइन्स को डेली बिसिस पे ओन कर दिया है यूज में आपको ही यूज में पिस्पार आपक डियूर्व एक आपको डियूज में लगता है झाल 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 झाल